टूटे पहिए पर पंद्रह किमी दौड़ी पवन एक्सप्रेस, यात्रियों ने चेन पुलिंग कर रोकी ट्रेन, बड़ा रेल हादसा टला। दरभंगा से मुजफ्फरपुर होते हुए मुंबई जाने वाली पवन एक्सप्रेस 15 किलोमीटर टूटे पहिए पर दौड़ती रही। यात्रियों ने सूझबूझ दिखाते हुए चेन पुलिंग कर गाड़ी रोकी। इससे बड़ा रेल हादसा टल गया। अभी ट्रेन मुजफ्फरपुर हाजीपुर के बीच स्थित भगवानपुर स्टेशन के आगे चार घंटे से रुकी हुई है। यात्रियों ने बताया कि मुजफ्फरपुर से शाम साढ़े पाँच बजे ट्रेन खाली हुई थी। वहीं से धीरे धीरे अजीब सी आवाज आने लगी। गोरौल स्टेशन से गाड़ी आगे बढ़ी तो ट्रेन की स्पीड के साथ आवाज अधिक होने लगी। भगवानपुर स्टेशन पर शाम पाँच बावन पर ट्रेन रुकी। उतरकर देखा गया तो पहिया टूटा हुआ था। यात्री इसकी सूचना गार्ड को देने जा रहे थे, तभी ट्रेन खुल गई। यात्रियों में अफरा तफरी का माहौल बन गया। चेन पुलिंग की और घटना की जानकारी लोको पायलट को दी। लोको पायलट ने इसकी सूचना कंट्रोल रूम को दी। इसके बाद रेलवे के कई अधिकारी मौके पर पहुंच गए और पहिए को ठीक करने में जुट गई है। ट्रेन अभी भी वहीं रुकी हुई है। यात्रियों ने बताया कि ट्रेन के भगवानपुर स्टेशन पर रुकते ही हम सभी आवाज कहां से आ रही थी ये देखने लगे। कुछ देर बाद एस ग्यारह बोगी का एक पहिया टूटा हुआ था। पहिया पूरी तरह से टूटा था, वहीं से आवाज आ रही थी। इसकी इसी की सूचना देने के लिए गार्ड को जा रहे थे, तभी गाड़ी खुल गई। भगवानपुर सहायक स्टेशन मास्टर गुड्डू ने बताया कि रेल का पहिया टूटने की जानकारी मिलते ही रेल मंडल के कंट्रोल रूम को सूचना दी गई।